हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक और बहुत ही सुंदर डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो कि बारीक बूटी वाला डिज़ाइन है। किसी भी कार्डिगन में हम इस डिज़ाइन को डाल सकते हैं फ्रेंड्स। स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो साथ में घंटी का बटन दिया होता है उसको दबाइए, ताकि आपको मेरी आने वाली जो भी मैं वीडियो डालूँगी वो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलेगी, आपकी उसमें आएगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप वीडियो पे आते हैं तो कमेंट कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इस डिज़ाइन को। बहुत ही इजी है, कोई भी इसको बना सकता है। तो मैंने यहाँ पे छोटा सा बॉर्डर डाला हुआ है। ये डिज़ाइन हमारा पाँच से गुणा होने वाले फंदों में डलेगा। पाँच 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 प्लस ऐसे करके, और दो फंदे हमने लास्ट में एक्स्ट्रा लेने हैं। एज के फंदों के लिए दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। तो ये डिज़ाइन हमारा शुरू होगा सीधी साइड से फ्रेंड्स। तो पहले देखिए, पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे और यहाँ पे सीधी सिलाई देंगे। सीधी तरफ से एक पूरी सिलाई को हम सीधा बुनेंगे, सिंपल सिलाई सीधी सीधी तरफ को इस तरह से। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी सेवन फंदे डाले हुए हैं, सताईस फंदे डाले हुए हैं। पाँच से गुणा करके पच्चीस फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा। ये देखिए, इस तरह से पूरी रो को हम सीधा सीधा बुनेंगे। इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये फर्स्ट रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब उल्टी साइड देखिए, दूसरी रो, ये हम पूरा उल्टा उल्टा बुनेंगे। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और पूरी रो को हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए, इस तरह से चार रो का ये डिजाइन है हमारा, लेकिन बहुत ही इजी है, कोई भी इसको बना सकता है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि हमारा पैटर्न किस तरह से बन रहा है। और चैनल पे आते हैं, वीडियो देखने आते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दिया कीजिए। इस तरह से पूरी रो को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए, एच का फंदा, इसको भी हम उल्टा बनाएंगे उल्टी तरफ से। ये देखिए, दो रो हमारी हो गई, एक सीधी सीधी तरफ से सीधी और उल्टी तरफ से उल्टी। अब देखिए तीसरी रो में हम क्या करेंगे, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, आगे के दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। ये देखिए, दो फंदे सीधे बनाए। इसके बाद देखिए तीन फंदे, एक दो तीन, इन तीनों फंदों को इस तरह से एक साथ इकट्ठा बुनेंगे।
छोड़ेंगे नहीं, एक बार बुना। इस तरह से धागा डालेंगे जाली में, इसमें सिलाई में जाली डालेंगे और एक बार इसको फिर इस तरह से बुनेंगे। तीन फंदों के तीन फंदे हम बनाएँगे। फिर आगे दो फंदे सीधे बनाएँगे फ्रेंड्स। ये हमारी डिजाइन की तीसरी रो है। तीन फंदों, दो फंदे सीधे बना लिए। अब फिर से देखिए इस तरह से तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। इस तरह से सिलाई में जाली डालेंगे और एक बार इसको फिर से बुनेंगे। तीन फंदे बना दिए, अब इसको हम ऐसे छोड़ेंगे। आगे के दो फंदे फिर से सीधे। फिर देखिए तीन फंदों को एक साथ इस तरह से बुनेंगे, सिलाई में जाली डालेंगे और इसको एक बार हम फिर से बुनेंगे और तीनों को छोड़ देंगे इस तरह से। फिर दो फंदे सीधे और आगे देखिए तीन फंदों को एक साथ फिर से हम बुनेंगे। यहाँ पे जाली डालेंगे, दो फंदे हो गए हमारे और ये तीसरा फंदा, तीन फंदे हो गए। आगे के दो फंदे फिर से हम सीधे बनाएँगे। ये देखिए तीन फंदे यहाँ पे हमारे, एक बार सिलाई ऐसे डालेंगे और इसको इस तरह से बनाएँगे। आगे का फंदा हम एज का फंदा है इसको सीधा बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी तीसरी रो कंप्लीट हो गई। अब हम चौथी रो में आते हैं। चौथी रो हमारी पूरी उल्टी बनेगी इस तरह से, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। मैं इसको कंप्लीट करके फिर आपको दिखा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी चार रो कंप्लीट हो गई। अब हम वही पहली जो सिलाई की थी हमने उसी तरह से रिपीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं चार रो को रिपीट करके हमारा पैटर्न इतना सुंदर बन के आया है डिजाइन। ये देखिए बहुत ही सुंदर और बहुत ही इजी है बनाना, कोई भी इसको बना सकता है। ये सीधी तरफ से है, ये देखिए कितना सुंदर बन के आ रहा है, लग रहा है कितना सुंदर, और उल्टी साइड से इस तरफ से ऐसे दिख रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी डिजाइन अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और बेल आइकन को जरूर दबाना। वीडियो को वॉच करने के लिए thank you. और वीडियो पे आते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और अपना सपोर्ट दीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप मेरे वीडियो पे इतने अच्छे अच्छे व्यूज़ दे रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।